हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा छः और सात हिंदी विषय की workbook 2023-24 के OCR आधारित आकलन पत्र दो को सॉल्व करना सीखेंगे, जो कि आपके पेज नंबर तिरासी पर दिया हुआ है। हमने कार्यपत्रक एक से लेकर साठ तक सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए अपनाना चाहिए। अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमें कौन सी आदत अपनानी चाहिए? तो अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमें सुबह सुबह पैदल चलने की आदत अपनानी चाहिए। अच्छे स्वास्थ्य के लिए यदि हमारा शरीर निरोगी रहे, रोग से मुक्त रहे, तो हमें सुबह सुबह कुछ समय के लिए पैदल चलने की आदत को अपनाना चाहिए। दूसरा, सरोज ने जुगल को मीठा भात खिलाया। इसमें रेखांकित पद जो मीठा भात है ये क्या है? तो ये संबंधित है विशेषण से संबंधित, क्योंकि ये भात की विशेषता बता रहा है कि वो कैसा है, मीठा है। तो विशेषण क्या होता है? जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहा जाता है। तो यहाँ पर जो मीठा शब्द है, ये मीठा शब्द क्या है? ये मीठा शब्द विशेषण है। ठीक है, आगे प्रश्न संख्या तीन, देश की जो युवा पीढ़ी है उसे बनना चाहिए। देश की युवा पीढ़ी को बनना चाहिए। कैसा बनना चाहिए? तो देश की युवा पीढ़ी को सुदृढ़ और सच्चा बनना चाहिए। कैसा बनना चाहिए? सुदृढ़ और सच्चा बनना चाहिए। चौथा, पत्र लेखन में मित्र को संबोधित करेंगे। मतलब यदि आप अपने किसी दोस्त को पत्र लिख रहे हैं तो उसको आप किस तरह से संबोधित करेंगे? तो मैं अपने मित्र को लिखूंगा प्रिय मित्र। क्या लिखूंगा? प्रिय मित्र लिखूंगा। प्रश्न संख्या पांच, पहले हमारे डाकिए हुआ करते थे, यानी प्राचीन समय के अंदर हमारे डाक पहुंचाने का काम कौन करते थे? तो वो करते थे कबूतर। लोग क्या करते थे? कबूतर के गले में चिट्ठी बांधकर उसे भेज देते थे और कबूतर उस स्थान तक पहुंच जाता था जहां पर वो चिट्ठी भेजनी होती थी। अगला छठा प्रश्न, उदयपुर जाने पर आप क्या नहीं देख सकेंगे? अगर आप उदयपुर जाते हैं तो इनमें से कौन सा स्थान है जो आपको देखने को नहीं मिलेगा? तो देखो, पिचोला झील उदयपुर में है, सुखाड़िया सर्किल भी है, सहेलियों की बाड़ी भी है, लेकिन जो कुंभलगढ़ है, कुंभलगढ़ उदयपुर में नहीं है। कुंभलगढ़ कहाँ पर है? कुंभलगढ़ राजसमंद जिले में है। कहाँ पर है? राजसमंद जिले में। तो यदि आप उदयपुर जा रहे हैं तो आप कुंभलगढ़ का जो दुर्ग है उस कुंभलगढ़ दुर्ग को नहीं देख पाएंगे। अगला प्रश्न संख्या सात, अच्छे शिक्षक की पहचान है। एक अच्छा शिक्षक होता है उसकी पहचान क्या होती है? वह बच्चों का भविष्य निर्माता है, बिल्कुल सही है। वह बच्चों को स्थायी ज्ञान देता है, बिल्कुल सही बात है। वह पाठ्य पुस्तकों के अलावा भी सिखाता है, ये भी सही है। उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी इसका सही उत्तर है।
आठवां प्रश्न है, यदि हम कूड़ेदान का उपयोग करेंगे तो क्या होगा? तो यदि हम कूड़ेदान का उपयोग करेंगे यानी कचरे को इधर उधर फेंकने की न बजाय एक निर्धारित स्थान पर डालेंगे तो इससे होगा क्या कि हमारा जो परिवेश है यानी हमारे आसपास का जो वातावरण है वो कैसा रहेगा, साफ सुथरा रहेगा। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। नौवां प्रश्न है, दुश्मन का विलोम शब्द क्या है? तो दुश्मन का विलोम शब्द होता है मित्र अथवा दोस्त। दसवां है, गठीला शब्द में प्रत्यय कौन सा है? तो गठीला शब्द के अंदर जो प्रत्यय है बच्चों वो है इला प्रत्यय। प्रत्यय क्या होते हैं? जो किसी भी शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं वो कहलाते हैं प्रत्यय। तो गठीला शब्द के अंदर इला प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? इला प्रत्यय। तो इस तरह बच्चों हमने ओसीआर आधारित आकलन पत्र दो के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।